ज़िंदगी जब समझ आती है तो समय नहीं बचता, और जब समय होता है तो हम ज़िंदगी को समझना नहीं चाहते। और <clears throat> सिर्फ अपने अनुभव से समझने के लिए ज़िंदगी बहुत छोटी है, क्योंकि जब हम बच्चे होते हैं तो हमें पता नहीं होता कि चॉकलेट क्यों नहीं खाने दे रहे मम्मी पापा। इसके बाद जब स्कूल में आते हैं तब भी कुछ बातें होती हैं जो पेरेंट्स कहते हैं हमारी समझ में नहीं आती, क्योंकि हम उस स्कूल लाइफ को तो बेहतर जानते हैं अपने माता पिता से, थोड़ी बदल चुकी है नो डाउट, पर फिर भी कुछ बातें होती हैं जो बाद में समझ में आती है कि क्यों मदर फादर ऐसा कहते थे। जैसे ठीक यही होता है जब हम आ, माता पिता बनते हैं तो हमें कुछ समझ में आती हैं बातें कि मम्मी पापा ऐसा क्यों कहते हैं, क्योंकि हम भी वही कहने लगते हैं जो आ, सुनने में हमको आपत्ति होती है। ठीक इसी तरह जब हम बूढ़े होते हैं तो फिर हमें वो बातें याद आती हैं जो मम्मी पापा कहते थे जब वो बूढ़े थे, कि वो ऐसा क्यों कहते थे, पर उस समय बहुत देर हो चुकी होती है। इसीलिए अगर ज़िंदगी को समझना है तो अपने अनुभव के साथ साथ सत्संग करना, बड़े लोगों से मिलना, ज्ञानी लोगों का साथ होना, अच्छी बुक्स किताबों का पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ ग्रह आपको सफल नहीं बनाएंगे। ज़िंदगी में अगर सफल होना है तो आपको ऐसे लोग जो सफल हुए हैं, सफल मतलब धन कमाना ही नहीं, जो ज़िंदगी में खुश भी रहे हैं, जिन्होंने योगदान भी दिया है और जिनका एक आप कह सकते हो कि ज्ञान है, नॉलेज है, विजडम है उनके पास, उनका साथ होना ज़रूरी है। एक किताब, एक बुक आपका सबसे अच्छा फ्रेंड होता है, क्योंकि उस व्यक्ति से भले ही आप नहीं मिल सकते पर उसने उसने अपनी सारी ज़िंदगी का जो अनुभव है वो उसमें डाला है। तो वो कीजिए और अच्छे अच्छे दोस्त बनाइए, फ्रेंड्स बनाइए, सत्संग कीजिए, परिवर्तन करते रहिए, जीवन में सीखते रहिए। और क्या परिवर्तन लेकर मार्च आया है आपके लिए, ये मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। ग्रह नक्षत्र हमारे क्या दिखा रहे हैं, आपका करियर है, जॉब है, पढ़ाई लिखाई है, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म है, पढ़ाई लिखाई के साथ साथ काम धंधा है, बिजनेस है, पैसा है, जो बहुत लोगों के लिए बहुत सारा इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में, सभी के बारे में बात करेंगे। पर सबसे पहले जान लेते हैं ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। ग्रह देखिए, दसम भाव में मंगल आएंगे आपके तेरह तारीख को, जो एक बड़ा परिवर्तन है। दसम में मंगल शुभ होते हैं, केतु आपके द्वितीय भाव में तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। सात नंबर, सात नंबर के सामने तुला लिखा है जिसका स्वामी शुक्र है, तो केतु जो है तुला राशि में शुक्र की राशि में गोचर कर रहे हैं। इसके बाद ग्यारह नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है जो कुंभ राशि है, ग्यारह कुंभ राशि, इसके स्वामी शनि है। इसमें शनि खुद गोचर कर रहे हैं, सूर्य गोचर कर रहे हैं, बुध गोचर कर रहे हैं। सूर्य यहाँ पर पंद्रह तारीख तक है, पंद्रह तारीख के बाद मीन राशि में जो कि गुरु की राशि है वहां पहुंच जाएंगे। बुध जो है सोलह तारीख तक है, सोलह तारीख को वो भी मीन राशि में गुरु की राशि में पहुंच जाएंगे आपके सप्तम भाव में। ये भाव सातवां है, ये पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, पांचवा है, छठा है, सातवां है। और जो ये जो अक्षर आप देख रहे हो, ये जो अंक आप देख रहे हो, ये राशि को दिखाता है। जैसे यहाँ पर छह अंक है तो छह अंक क्या है? कन्या। इसका स्वामी कौन है? बुध है। आपके जो राशि के स्वामी है बुध है। ये जो वीडियो है वो राशि के लिए तो है ही है, लग्न वाले भी देख सकते हैं, उनका भी ऐसा नहीं कि गलत हो जाएगा। ग्रह तो वहीं से है ना, दसम भाव लग्न से भी करियर ही दिखाता है, चंद्रमा से भी करियर ही दिखाता है, दोनों से देखते हैं। हाँ, चंद्रमा से बहुत ज्यादा मत है कि देखते हैं। इसके बाद राहु और शुक्र जो हैं, जो बड़ा परिवर्तन हो रहा है वो मेष राशि में रहेंगे और ये तेरह तारीख से रहेंगे। बारह तारीख तक तो शुक्र भी यहाँ पर उच्च के मालव्य नाम का योग बनाकर रहेंगे गुरु के साथ। और इसके बाद तेरह तारीख को, माफ कीजिएगा, बारह तारीख को ही ये मेष राशि में पहुंच जाएंगे राहु के पास। राहु और शुक्र का योग बनेगा, राहु और शुक्र का। तो इसके बारे में भी बात करेंगे, इंपॉर्टेंट ये योग है। इसके साथ साथ मंगल की हम बात कर चुके हैं, मंगल नवम में है पर फिर दसम में चले जाएंगे। अब आ जाते हैं रिजल्ट के ऊपर, जो बड़े बड़े परिवर्तन हो रहे हैं सबसे पहले उसकी बात हम कर लेते हैं। देखिए, छठे भाव में सूर्य और शनि रहेंगे आपके बारह तारीख तक। ये शनि जो है अस्त है, यहाँ पर शनि अस्त हैं और शनि आपके लिए पंचम और छठे भाव के स्वामी हैं और सूर्य से अस्त है, तो शनि थोड़े कमजोर हो जाएंगे। शनि थोड़े आप कह सकते हो कि उनकी जो शक्ति है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी यहाँ पर। तो पढ़ाई लिखाई में आपको थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगा। आ, किसी कंपटीशन को जैसे आप दे रहे हैं, किसी कहीं पर संघर्ष आपको करना है तो थोड़ा आलस्य आपके मन में रहेगा, थोड़ी हिम्मत थोड़ी कम रहेगी शनि ग्रहों के अकॉर्डिंग, क्योंकि शनि छठे भाव के स्वामी है और छठा भाव रोग ऋण शत्रु और हमको ना किसी कंपटीशन में विजय दिलाता है, तो वो ध्यान रखना है। पर इसका एक दूसरा पहलू भी है कि आपके शत्रु भी समाप्त होंगे लाइफ में, और ऋण अगर आपने ले ले रखा है तो वो भी आपका उतरेगा, उसके लिए आपका अच्छा रहेगा। और साथ में आ, स्वास्थ्य में कोई बीमारी अगर आपकी चली आ रही है तो उसके लिए भी ठीक रहेगा। पर पढ़ाई लिखाई के मामले में थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। प्रेम जो है ना, प्रेम आपस में, वहाँ थोड़ा एफर्ट आपको रखना पड़ेगा। प्रेम में थोड़ी कमी आ सकती है इसकी वजह से। शनि और सूर्य साथ में है इस इसकी वजह से ये एक विशेष बात रहेगी। पर ये आपका कब तक रहेगा? आ, ये रहेगा बारह मार्च तक। बारह मार्च के बाद शनि जो हैं अस्त नहीं रहेंगे, पर सूर्य को यहाँ जाते जाते पंद्रह तारीख हो जाएगी और पंद्रह तारीख को सूर्य यहाँ आ जाएंगे। जब सूर्य यहाँ पर है तो कहीं ना कहीं अच्छा माना जाता है। सप्तम में जैसे ही आएंगे ये चीजें तो बदलेंगी, पर सप्तम में सूर्य के आना स्पाउस के साथ, पत्नी के साथ, प्रेमी के साथ, बिजनेस में ईगो बैटल्स हो सकती हैं। मतलब हो सकता है कोई बात बहुत बड़ी ना हो पर ईगो, मतलब उसने कुछ कहा, मैंने कुछ कहा, तो बात ये नहीं क्या सही है, किसकी बात सही है, इस बात को लेके बातें थोड़ी बड़ी हो सकती हैं। आपका स्पाउस पार्टनर जो है थोड़ा सा आपको कमांड करना चाह सकता है, तो ऐसे में अगर वो सही है तो करने दो। वैसे भी बोलते हैं कि रहीमन धागा प्रेम का मत जोड़े चटकाए, जोड़े ते फिर ना जोड़े, जोड़े गांठ पड़ जाए। तो छोटी मोटी बातों को इग्नोर कर देना, अपने बड़े लक्ष्य पे ध्यान रखना, यही बुद्धिमानी है। वैसे भी ज़िंदगी इतनी बड़ी नहीं है कि आप उसको हर छोटी मोटी बात पे फोकस करो, नहीं तो सारी एनर्जी तो इधर ही खराब हो जाएगी। अपने गोल के बारे में ध्यान जाने में ही समय आ, समय ही नहीं मिलेगा आपको। और कई बार ये होता है, हम सब लोग बहुत कुछ करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं, पर करते नहीं हैं। और कुछ लोग इतना करते हैं वो कहते भी नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके सपने इतने स्ट्रांग होते हैं कि वो दूसरी थॉट्स ही नहीं आने देते, वही चलता रहता है उनके दिमाग में, अपना लक्ष्य, अपना आ, जो उनको अचीव करना है। और वही दूसरी ओर हम चाहते तो हैं पर वहाँ मन ही नहीं लगा पाते। कारण क्या होता है? कारण ये होता है कि वो चीज़ अंदर से नहीं आ रही होती, वो मन से नहीं आ रही थी, उस चीज़ के लिए शायद हम बने नहीं होते हैं। तो लाइफ में ये भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है, खास करके अब जब यंग हैं आप, तो सारी चीज़ें ट्राई कीजिए, पता नहीं क्या चीज़ आपके मन को भा जाए और फिर उस चीज़ में प्रोफेशन बन जाए तो बहुत बढ़िया, ना भी बने तो वो चीज़ अगर आपके प्रोफेशन में रहेगी, मतलब आपके पर, आपके किसी करियर के साथ रहेगी, जो धन कमाने का जरिया है, वो भी चीज़ अगर साथ में रहेगी तो जीवन में एंजॉय रहेगा, परिवर्तन रहेगा और लाइफ लाइफ रहेगी। इसके बाद देखिए गुरु की तरफ बढ़ जाते हैं। सप्तम में गुरु शादी विवाह के लिए बहुत बढ़िया है, प्यार के लिए भी बढ़िया है, पर सूर्य की वजह से थोड़ा ईगो का बस थोड़ा आपको ध्यान रखना होगा। बड़े भाई की लाइफ में कुछ अच्छे परिवर्तन आ सकते हैं, छोटे भाई की लाइफ में भी अच्छे परिवर्तन आ सकते हैं। तो गुरु का गोचर कहीं ना कहीं बिजनेस के लिए, पार्टनरशिप के लिए भी अच्छा है। आप कहीं ना कहीं ये कह सकते हो कि जिनका बिजनेस है वह थोड़ा बेटर है, जॉब है, सरकारी नौकरी में है, वहाँ थोड़ा सा ध्यान रखना है, इस तरह से आप कह सकते हैं। ये जो महीना है, प्यार की बात अगर हम कहेंगे तो आ, पंचम का जो स्वामी है, जो शनि है, वो सूर्य के साथ रहेगा कब तक? तेरह तारीख तक। तो तेरह तारीख तक थोड़ा सा आपस में प्यार प्यार बनाना है। चीजें क्रिएट की जाती हैं, कुछ चीजें तो अपने आप हो जाती हैं, लड़ाई झगड़े अक्सर अपने आप हो जाते हैं। आपको भी याद करोगे, आप ध्यान करोगे, आप पीछे की तरफ, तो आपको ये तो याद आएगा किसी ने मेरे को कब क्या कहा, किसकी किस बात का मैंने कब क्या बुरा माना, पर आपको ये याद नहीं आएगा उसने कब आपको कुछ खाने को दिया, कब आपको पानी पिलाया, कब कोई हेल्प की, कब उसने आपकी सही एडवाइस दी। वो सब चीज़ें पता नहीं क्यों कहीं गायब हो जाती हैं। और यही तो सीखना है, जैसे खरपतवार तो अपने आप उग जाता है, पर कोई फ्लावर आपको बनाना है, कुछ अच्छा लाइफ में करना है तो प्रयास करना होता है, बदलना होता है खुद को। और इंसान ही एक इकलौता है जो खुद को बदल सकता है, खुद को सुधार सकता है, कुछ नया कर सकता है, खुद के लिए ही नहीं। अगर आप अपने ऊपर काम करो, सिर्फ अपने ऊपर काम करो, दूसरे को बदलने की छोड़ दो, पर अगर आप बदलोगे तो आसपास वाले बदलेंगे। जब सूर्य चमकता है तो उसका प्रकाश सभी की तरफ आता है, और सूर्य ये सोचने लगे कि भैया आसपास से लाइट आएगी और मेरे को चमकाएगी तो गड़बड़ हो जाएगी। और यही गलती हम सब में भी अक्सर करते हैं जब तक ये बात समझ में नहीं आती है। जब आ जाती है तो फिर ऑफ कोर्स हम समझने लगते हैं। इसके बाद ये आपका गुरु का हो गया, सूर्य का हो गया। शनि की बात कर लें, बात तो हमने कर ली थोड़ी सी सूर्य के साथ, पर इसके अलावा क्या, शनि की दृष्टि अष्टम पर है, वहां पर राहु सूर्य है, अष्टम भाव इन लॉस का है, शादी के बाद की लाइफ का है। तो शादी विवाह कराने के लिए अच्छा, प्रेम के लिए भी ठीक ही है, पर शादी के बाद की लाइफ और इन लॉस की जो लाइफ है वहां उतार चढ़ाव रहेंगे। कारण क्या, एक तो राहु, ऊपर से शनि की दृष्टि। ये हिडन चीजों का भी है, इलीगल चीजों का भी है, उसमें बिल्कुल नहीं पड़ना है किसी भी इलीगल तरीके से, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो धन कमाना हो या कोई भी चीज हो, बहुत सावधान रहना है, उस तरफ नहीं जाना है, वरना दंड शनि दे सकते हैं, क्योंकि उनकी नीच की दृष्टि जो है अष्टम भाव पर जा रही है, जहां पर राहु और शुक्र भी जुड़ जाएंगे 12 तारीख के बाद। और 12 तारीख से पहले शुक्र यहां पर मालव्य नाम का योग बनाकर रहेंगे और गुरु हंस नाम का योग बनाकर रहेंगे सप्तम भाव में। तो आपके बिजनेस के लिए, करियर के लिए बहुत बढ़िया है, आपके पार्टनर पार्टनरशिप के लिए भी बहुत बढ़िया है, उनकी लाइफ में भी कुछ प्रमोशन आदि हो सकता है। इसके साथ साथ यात्रा आ सकती है आपके स्पाउस की लाइफ में, आपकी लाइफ में, आपकी मुलाकात अपने होने वाले पति पत्नी से किसी यात्रा के दौरान हो सकती है। धन पैसा आ सकता है आपको, आपको अपनी फैमिली की वजह से, आपकी वाणी की वजह से, आपके पार्टनरशिप की वजह से, किसी प्रोजेक्ट की वजह से, किसी बिजनेस की वजह से। इसके बाद ये तो रहा बारह, बारह के बाद राहु शुक्र, जो मैंने इलीगल की बात की, रिश्तों के मामले में भी, बिजनेस के मामले में भी, भाग्य थोड़ा सा मेहनत एफर्ट ज़्यादा रहेगी, हायर एजुकेशन के लिए भी थोड़ा सा प्रयास ज़्यादा करना पड़ेगा, पर कुछ चीज़ें अच्छी भी हैं। इस रिसर्च के लिए बढ़िया है, डीप तो चीज़ें होती हैं गहराई में जो दिखती नहीं है, उस तरह का कोई काम है, आप जासूस होते हैं, डिटेक्टिव होते हैं, रिसर्चर होते हैं, astrology है, ज्योतिष है, अकल्ट है, इस तरह काम से जुड़े हुए हैं तो उसके लिए बढ़िया है। और परिवार का थोड़ा ख्याल रखें, क्योंकि केतु परिवार के भाव में बैठे हुए हैं, इस भाव का स्वामी भी राहु के साथ है, और ये वाणी का भाव है, परिवार का भाव है, वैल्यू का भाव है, धन का भाव है, तो इन सब चीजों के मामले में थोड़ा सा अवेयर होके काम करना है, क्योंकि होगा तो वही जो कुंडली में लिखा है आपकी और जन्म कुंडली में, और ये गोचर कुंडली है, पर इससे एक संभावना जो बन रही है इस कुंडली वालों के लिए, बस उसी की बात हो रही है, तो उस चीज का ध्यान रखेंगे। तो ये भी हो गया राहु शुक्र का। यहाँ पर इंटेंस अनुभव हो सकते हैं समाधि वगैरह में, कुंडलिनी वगैरह में आपको ऐसे कुछ अनुभव हो सकते हैं। अगर साधना की आप में रुचि है, आप कुछ कर रहे हैं, चाहे वो ब्लैक मैजिक हो या वाइट, मतलब कुछ भी आप इस तरह की साधना, योगा, ध्यान, मंत्रा, मेडिटेशन कुछ कर रहे हैं आप, तो कुछ आपके ऐसे अनुभव, स्वप्न में भी ऐसे कुछ अनुभव हो सकते हैं जो काफ़ी गहरे हैं, जो आप पर छाप छोड़ सकते हैं। इसके बाद मंगल, मंगल नवम में है, नवम में मंगल है तो भाग्य में थोड़ा एफर्ट रहेगा, हार्डवर्क रहेगा तेरह तारीख तक। उसके बाद दसम में मंगल का गोचर थोड़ा बेहतर माना जाता है, पर कार्य में उतार चढ़ाव बदलाव को यहाँ पे दिखा रहा है ये मंगल का जो गोचर है। इसके साथ साथ लड़ाई झगड़े से बचना है, जल्दबाजी से बचना है, क्योंकि मंगल की चौथी दृष्टि आपके राशि पर रहेगी, चौथे भाव पर रहेगी, पहले भाव पर रहेगी और पंचम पर रहेगी। चौथे भाव पर यही अपने व्यवहार में थोड़ा पेशेंस रखना है और डिसिप्लिन्ड रखना है, एक्शन लेना है पर समय के अनुसार लेना है। <clears throat> यहाँ पर जो दृष्टि है गुरु की, गुरु के राशि पर और गुरु का अपने से केंद्र में होना घर, जमीन आदि के लिए अच्छा योग है। माता के स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव रह सकते हैं बारह तेरह के बाद, पर घर जमीन आदि से संबंध में अच्छा है। ये पंचम भाव पर जो दृष्टि है वो उच्च की दृष्टि है। मकर राशि में मंगल उच्च के होते हैं, तो पढ़ाई लिखाई के मामले में अगर आप एफर्ट करोगे, हार्डवर्क करोगे तो कंपटीशन में आपको विजय मिलेगी, ऐसा गोचर कहता है। तो ये मंगल भी हो गया आपका, राहु शुक्र भी हो गया। केतु की मैं बात कर चुका हूं, पर फिर से बता देता हूं कि वाणी के भाव में केतु है तो कुछ ऐसा मुंह से निकल सकता है जो शायद किसी को अटपटा लगे। धन के मामले में भी सडन निर्णय ना लें, गणेश जी की पूजा करते रहें, गणेश जी के मंदिर पर आप ध्वजा का दान कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। हनुमान जी के मंदिर पर भी ध्वजा का दान कर सकते हैं, क्योंकि केतु कुजवत केतु मतलब मंगल जैसा केतु उस हिसाब से कर सकते हैं। संतों का सम्मान करें, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, ध्यान ध्यान आदि जब अपने जीवन में लाएं अगर केतु की दशा चल रही है तो। तो ये केतु हो गया। राहु की हम बात करें, राहु आयु का थोड़ा ख्याल रखना है, स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखना है, एक्सीडेंट वगैरह होने का हल्का सा योग रहता है जब राहु अष्टम में रहते हैं, पर हर किसी का एक्सीडेंट हो ऐसा नहीं है, कुंडली में योग होता है तभी होता है, पर थोड़ा सा ध्यान तो रख ही सकते हैं जब राहु अष्टम में चल रहे हैं। वैसे भी हमें हमेशा ध्यान रखना ही चाहिए, पर हाँ अब राहु का ये है। शनि की बात हम कर ली, गुरु की हमने बात कर ली, मंगल की बात कर ली, केतु की कर ली, शुक्र की। शुक्र की बात मैरिज लाइफ के मामले में करते हैं। राहु और शुक्र का आपके जीवन में कोई ऐसा जीवन साथी आ सकता है जो आपसे जात, धर्म, बिरादरी में थोड़ा अलग हो, फॉरेनर भी हो सकता है।
ट्रेवल आ सकती है, यात्रा आ सकती है, समुद्री या हवाई यात्रा भी आपके जीवन में यहाँ पर शुक्र ला सकते हैं। कोई गिफ्ट आपको मिल सकता है, कोई छुपी हुई चीज भी आपको कोई दे सकता है। अब वो बात चीजें, वो एक फिजिकल चीज भी होती है, कोई बात बता सकता है भाई इसको कभी मत बताना, इस तरह का कोई राज आपके जीवन में आ सकता है, ये यहाँ पे दिखता है। तो सारे ग्रह हो गए। अब पढ़ते हैं थोड़ा त्योहारों की तरफ। उससे पहले मैं आपके निवेदन करूंगा कि आप कमेंट कीजिएगा, लिखिएगा कि भाई कैसा लगा, क्या सुधार कर सकते हैं, छोटा सा कमेंट कर सकते हैं, आपके पास समय कम है तो। और लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। अब इसके बाद मैं त्योहारों की तरफ बढ़ूंगा। त्यौहार भी बहुत महत्वपूर्ण है। 7 तारीख की होली है, तो आपको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। 6 तारीख का होली का दहन है। 22 तारीख से चैत्र नवरात्रि शुरू होंगे, जो कि 31 को दसवीं होगी, नवरात्रि का लास्ट डे होगा। इससे ठीक एक दिन पहले 30 तारीख को रामनवमी है और 23 को चेटीचंद जो सिंधी लोग हैं उनका त्यौहार है। इसके बाद 7 तारीख को फाल्गुन पूर्णिमा जो कि होली ही होती है हमारी, 18 तारीख को पाप मोचनी एकादशी, 2 तारीख को अम्बालिका एकादशी, जो भगवान हरि विष्णु के भक्त हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये डेट्स हैं, तारीखें हैं, तिथियां हैं। 19 तारीख का प्रदोष व्रत है, 20 तारीख की शिवरात्रि है, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। 10 तारीख की संकष्टी, 21 तारीख की चैत्र अमावस्या और 15 तारीख की मीना संक्रांति है, मतलब सूर्य का जो परिवर्तन जिसकी हमने बात की थी वो 15 तारीख को होगा। तो 21 को अमावस्या है, 15 को मीना संक्रांति है। संक्रांति हो या अमावस्या हो, पितरों से, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म से जुड़े हुए हैं। इन दिनों, इन दिन खास कर घर की साफ सफाई करना, गीता का पाठ करना, अपने पितरों के नाम से कुछ दान पुण्य, किसी की हेल्प करना। वैसे जब भी आप दान पुण्य हेल्प कर रहे हैं तो उसमें ये भाव नहीं होना चाहिए कि अब मैं पुण्य कर रहा हूं फिर इसको मेरा रिजल्ट आएगा, ये भाव नहीं होना चाहिए। दया भाव से वो पुण्य होना चाहिए, उसकी दूसरे की हेल्प के लिए कि इसका कुछ अच्छा हो, इससे वो पुण्य होना चाहिए। ये बहुत गहरी बात है, इसको समझना इतना आसान नहीं है, क्योंकि एक तरफ हम बता रहे हैं कि भाई अमावस्या के दिन ही करना है और संक्रांति के दिन ही करना है, तो हम ये नहीं कह रहे कि भाई उसी दिन करना है, इस दिन शुभ माना गया है। आपको जब भी कोई ऐसा व्यक्ति मिले, आपको लगता है कि इसको हेल्प की आवश्यकता है, सहायता की आवश्यकता है, तभी कर दीजिए। ईश्वर आपको लाभ देगा, कोई भी दिन हो। पर हाँ, ये दिन विशेष मानेंगे कि और दिन नहीं कर रहे तो इस बहाने कम से कम इस दिन, पर वो भी प्रेम से।
प्रेम भाव से करना है, तब आपको उसका फल अवश्य मिलेगा। तो ये हो गया कन्या के लिए मार्च का राशिफल। I hope इससे आपको अच्छा लगा होगा, लाइफ में कुछ सीखने को भी मिलेगा और कुछ इससे वैल्यू ऐड हुई होगी, मुझे ऐसा लगता है। अगर ऐसा है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। अपना सहयोग इसी तरह से बना के रखिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगले वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा, सभी का ख्याल रखिएगा। नमस्कार।